हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे संज्ञा का चौथा भेद, समूहवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से वस्तुओं के समूह या समुदाय का बोध हो उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे व्यक्तियों का समूह, भीड़, जनता, सभा, कक्षा, वस्तुओं का समूह, कोई गुच्छा, कुंज, मंडल, ये सब क्या हैं? समूहवाचक संज्ञा के भेद हैं, उदाहरण है। द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा में क्या होगा? जिस संज्ञा से तौल वाली वस्तु का बोध हो उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जिन संज्ञा शब्दों से किसी धातु, द्रव या पदार्थ का बोध हो उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे तांबा, पीतल, चावल, घी, तेल, सोना, लोहा आदि। ये सब किस में आ जाएंगे? द्रव्यवाचक संज्ञा में आ जाएंगे। अब है संज्ञाओं का प्रयोग। संज्ञाओं के प्रयोग में कभी-कभी उलटफेर भी हो जाए हो जाते हैं, जैसे जातिवाचक, व्यक्तिवाचक। कभी-कभी जातिवाचक संज्ञाओं का प्रयोग व्यक्तिवाचक संज्ञाओं में होता है। जैसे पुरी से जगन्नाथपुरी का, देवी से दुर्गा का, दाऊ से कृष्ण के भाई बलदेव का, संवत से विक्रम संवत का। ये सब किसमें है? जातिवाचक से व्यक्तिवाचक में आए हैं। भारतेंदु से बाबू हरीशचंद्र का और गोस्वामी से तुलसीदास का बोध होता है। गोस्वामी किसमें आ गए आएंगे हमारे जातिवाचक में, उनसे बोध किसका होगा? तुलसीदास जी का होगा बोध। तो तुलसीदास जी हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा में। इसी तरह बहुत से योगरूढ़ संज्ञाएं मूल रूप से जातिवाचक होते हुए भी प्रयोग में व्यक्तिवाचक के अर्थ में चली जाती हैं, जैसे गणेश, हनुमान, हिमालय, गोपाल। नेक्स्ट है व्यक्तिवाचक से जातिवाचक। कभी-कभी व्यक्तिवाचक संज्ञा का प्रयोग जातिवाचक में होता है। ऐसे व्यक्ति, ऐसे किसी व्यक्ति का असाधारण गुण या धर्म दिखाने के लिए किया जाता है। ऐसी अवस्था में व्यक्तिवाचक संज्ञा जातिवाचक संज्ञा में बदल जाती है। कैसे? जैसे गांधी अपने समय के कृष्ण थे, यशोदा हमारे घर की लक्ष्मी है, तुम कलयुग के भीम हो। ये किसमें आए हैं? व्यक्तिवाचक से जातिवाचक में। फिर है भाववाचक, भाव से भाववाचक से जातिवाचक। कभी-कभी भाववाचक संज्ञा का प्रयोग जातिवाचक संज्ञा में होता है। उदाहरण देखते हैं। ये सब कैसे अच्छे पहरावे हैं। यहाँ पहरावा भाववाचक संज्ञा है। पहरावा होता है जो आप पहनते हैं, ड्रेसेस आपकी, किंतु प्रयोग जातिवाचक संज्ञा में हुआ है। पहरावे से पहनने के वस्त्र का बोध होता है। किसका बोध होता है? पहनने के वस्त्र का।
अब हम करेंगे संज्ञा के रूपांतर। संज्ञा विकारी शब्द है। विकार शब्द रूपों को परिवर्तित अथवा रूपांतरित करता है, यानी कि चेंज करता है। संज्ञा के रूप, लिंग, वचन और कारक चिन्हों के कारण बदलते हैं। लिंग के अनुसार नर खाता है, नारी खाती है। लड़का खाता है, लड़की खाती है। इन वाक्यों में नर पुल्लिंग है और नारी स्त्रीलिंग है। लड़का पुल्लिंग है और लड़की क्या है? स्त्रीलिंग है। इस प्रकार लिंग के आधार पर संज्ञाओं का रूपांतर होता है, जैसे वचन के अनुसार लड़का खाता है, लड़के खाते हैं। एक लड़का जा रहा है, तीन लड़के जा रहे हैं। फिर है कारक चिन्हों के अनुसार लड़का खाना खाता है, लड़के ने खाना खाया। यहाँ पर कारक चिन्ह आ गया ने, ये चिन्ह है कर्ता का। बिना कारक चिन्ह के लड़के खाना खाते हैं बहुवचन में, लड़कियाँ खाना खाती हैं बहुवचन में। कारक चिन्हों के साथ लड़कों ने खाना खाया, लड़कियों ने खाना खाया। लड़कों से पूछो, लड़कियों से पूछो। इसमें भी हमारे क्या आ रहे हैं? कारक चिन्ह आ रहे हैं। इस प्रकार संज्ञा का रूपांतरण लिंग, वचन और कारक के कारण होता है, यानी कि संज्ञा का रूपांतरण, यानी कि संज्ञा का जो रूप है वो बदलता रहता है। ये आज हमने किया है। संज्ञा हमारी कंप्लीट हो गई है। इसमें हमने जो संज्ञा के पांच भेद थे वो भी हमारे कंप्लीट हो गए हैं। नेक्स्ट चैप्टर में हम लेंगे सर्वनाम, और नेक्स्ट वीडियो में सर्वनाम स्टार्ट हो जाएगी हमारी। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।